हो चुका आगाज रन का, युग बदलने की तैयारी है। इतिहास वही बनाएगा, संघर्ष जिसका जारी है, संघर्ष जिसका जारी है। तो हेलो स्टूडेंट, मैं M. Sahansah स्वागत करता हूं आप सबका अपने YouTube channel smart-e classes में। तो जैसा कि हम लोग क्लास 10th के संस्कृत में पहले अध्याय का objective और subjective क्वेश्चन को देख चुके थे, आज हम इस वीडियो में दूसरे चैप्टर का objective एंड subjective क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। इस चैप्टर का हमारा नाम है पाटलिपुत्र वैभवम, जो कि यह एक निबंध है। तो इसमें से जो हमारा पहला क्वेश्चन बन रहा है, पहला नंबर क्वेश्चन, मेगस्थनीज पटना किसके समय में आया था? अगर आप हिस्ट्री पढ़े होंगे तो आपको ये पता भी होगा कि चंद्रगुप्त मौर्य के काल में ही मेगस्थनीज जो है वो एक विदेशी यात्री था जो यमन से हमारे देश में आया था घूमने के लिए राजदूत बनकर। तो इसका आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य के समय में। दूसरा क्वेश्चन हमारा है कि पाटल पुष्पों की पुत्तलिका रचना के आधार पर पटना का कौन सा नाम है? तो इस पुस्तक के आधार पर अगर बात करें हम, इस रचना के आधार पर जो पटना का नाम है वो पुष्पपुर है। अगला हमारा तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि पटना में कौमुदी महोत्सव कब मनाया जाता है, मनाया जाता था? तो कौमुदी महोत्सव जो है वो गुप्त वंश के काल में मनाया जाता था। चौथा नंबर क्वेश्चन है हमारा, पाटलिपुत्र पटना के नाम से कब प्रसिद्ध हुआ? चूँकि देखिए पाटलिपुत्र जो है वो पटना का हमारा प्राचीन नाम है, तो इसे पटना के नाम से कब प्रसिद्धि हासिल हुई? तो मध्यकाल से। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और चौथे नंबर क्वेश्चन में आते हैं। तो चौथा नंबर जो हमारा क्वेश्चन है वह है 5 नंबर क्वेश्चन, पटना का इतिहास कितना पुराना है? तो पटना का इतिहास 2500 वर्ष पुराना है। <clears throat> उसके बाद हम लोग छठा प्रश्न में जाते हैं तो कूटनीमताख्य काव्य के कवि कौन हैं? तो इसके जो कवि हैं उसका नाम है दामोदर गुप्त। अगला क्वेश्चन है, यूनान का राजदूत कौन था? अभी भी हम, हमने आपको बताया पहला ही क्वेश्चन में कि जो मेगस्थनीज जो था वो यूनान यमन देश से आया हुआ था, जो कि वो राजदूत बनकर आया था। तो इसके लिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो मेगस्थनीज होगा, वो चंद्रगुप्त मौर्य के काल में आया था। अगला क्वेश्चन है, राजशेखर की रचना कौन सी है? तो राजशेखर की जो रचना है वो कौन सी है? तो काव्य मीमांसा, ये उनकी रचना है, उनके द्वारा की गई। अगला, कौमुदी महोत्सव किस ऋतु में मनाया जाता था? तो यह शरद ऋतु में मनाया जाता था। अगला नंबर क्वेश्चन है आप हमारा कि पटना नगर की पालिका देवी कौन है? तो पटन देवी जो है वो पटना नगर की पालिका देवी थी। अगला क्वेश्चन है, सरस्वती का कुल गृह कौन सा महानगर था? तो सरस्वती का कुल गृह जो था वो पाटलिपुत्र महानगर था। ठीक है, ग्यारह नंबर के बाद अब हम आते हैं अगला क्वेश्चन बारह नंबर में। ठीक है, तो बारह नंबर क्वेश्चन है हमारा कि परिभूत परिभूत पुरंदरस्थानम की संज्ञा किसे दी गई है? तो परिभूत पुरंदरस्थानम की जो संज्ञा दी गई है वो पाटलिपुत्र नगर को दी गई है। अगला क्वेश्चन, गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थल कहाँ है? तो ये पटना का है, जो सिख के दसवें गुरु थे। अगला क्वेश्चन है, वैरेन वैरस्य शमनम असंभवम, यह किसकी कथन है? तो यह कथन जो है महात्मा बुद्ध जी की है। अगला क्वेश्चन है हमारा पंद्रह नंबर, किसके काल में पाटलिपुत्र की रक्षा व्यवस्था उत्कृष्ट थी? तो जो मौर्य वंश के राजा थे चंद्रगुप्त मौर्य, उन्हीं के काल में पाटलिपुत्र की जो रक्षा व्यवस्था थी, जो प्रशासन व्यवस्था थी, वो बहुत उत्कृष्ट थी। अगला क्वेश्चन है, सिख के दसवें गुरु कौन थे? तो गुरु गोविंद सिंह, अभी अभी हमने बताया आपको। सत्रहवां नंबर क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र किस प्रांत की राजधानी है? तो यह Bihar की राजधानी है और वर्तमान में भी है। अगला हमारा अठारहवां नंबर प्रश्न है, पाटलिपुत्र वैभवम पाठ में किस शहर का वर्णन है? तो सीधा सा इसका पाटलिपुत्र पटना का पुराना नाम था, इस चैप्टर का नाम ही है पाटलिपुत्र वैभवम। तो इस चैप्टर में आखिर किसका वर्णन होगा और किस शहर का? पटना शहर का ही वर्णन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पटना। अब आइए उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन है, दामोदर गुप्त ने किस काव्य की रचना की? तो दामोदर दामोदर गुप्त जो थे वो कूटनीम ताखत ताखल्य जो है उस काव्य की रचना की। यहाँ पे शायद कुछ मिस्टेक लग रहा है, तो ये आप सब बुक से देख लीजिएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं इसी चैप्टर का। अब हम लोग जो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन होगा, Subjective क्वेश्चन, उसको देखने वाले हैं। बीस objective इस उन्नीस objective इस चैप्टर से लिया गया था, तो जो आपको अभी हम करवाए। उसके बाद अब आते हैं Subjective क्वेश्चन में। तो Subjective क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है कि पटना के मुख्य दर्शनीय स्थलों का उल्लेख करें। मतलब अगर आप पटना में जाते हैं तो वहाँ जो मुख्य मुख्य जगह है, सीधा आप कह सकते हैं कि जो टूरिस्ट प्लेस है और जो अच्छी जगह है जहाँ घूमने लायक है, वो कौन-कौन से स्थल हैं। तो सबसे पहला है आपका पटना म्यूज़ियम, जो कि संग्रहालय जिसे कहा जाता है, फिर उच्च न्यायालय, सचिवालय, गोलघर, तारामंडल, जैविक उद्यान, मौर्यकालिक अवशेष, महावीर मंदिर, गुरुद्वारा आदि पटना के मुख्य दर्शन दर्शनीय स्थल है। अगर आप कभी पटना जाते हैं तो इन सभी जगहों में घूम सकते हैं। ये पटना के मुख्य दर्शनीय स्थल है, यानी कि यहाँ पे आप घूमकर बहुत सारी चीज़ों को देख सकते हैं। जहाँ आपका प्राचीन काल से मध्यकाल तक के चीज़ों को या वहाँ मध्यकाल तक के इतिहास को जानने का अवसर आपको मिलेगा। दूसरा क्वेश्चन है, सिख संप्रदाय के लोगों के लिए पटना नगर क्यों महत्वपूर्ण है? ये देखिए 2013 में पूछा गया प्रश्न है। या अथवा में ऐसा भी क्वेश्चन रह सकता है कि पटना का गुरुद्वारा किसके लिए और क्यों प्रसिद्ध है? तो देखिए, सिख संप्रदाय के लोगों के लिए पटना में पटना में पूजनीय स्थल अवस्थित है, क्योंकि देखिए हम पहले ही बता चुके हैं कि सिख संप्रदाय के जो दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, उनका जन्म कहाँ हुआ था? तो पटना में ही हुआ था। यहाँ उनके दसवें गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान है। यह स्थल गुरुद्वारा के नाम से जाना जाता है, इसलिए जो है सिख संप्रदाय के लोगों के लिए पटना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तीसरा क्वेश्चन है, भगवान बुद्ध ने पाटलिपुत्र के बारे में क्या कहा? तो उत्तर में आपको लिखना है कि भगवान बुद्ध के समय पाटलिपुत्र के पाटलिपुत्र पाटलिपुत्र के नाम से ही जाना जाता था। भगवान बुद्ध ने पाटलिपुत्र के बारे में कहा, यह ग्राम भविष्य में महानगर बनेगा, परंतु इसे अग्नि और जल से खतरा बना रहेगा। यानी बुद्ध ने आज से सैकड़ों वर्ष पूर्व जो है एक भविष्यवाणी कर दी थी कि यह नगर जो है एक दिन महानगर बनेगा। और आपको पता भी होगा, अगर आप ज्योग्राफी में पढ़े होंगे या इकोनॉमिक्स में पढ़े होंगे तो Bihar का जो सबसे बड़ा नगर है या महानगर है जो, वो हमारा पटना ही है और वो हमारी राजधानी भी है। लेकिन उन्होंने एक बात और भी कही थी कि पटना को अग्नि और जल से हमेशा खतरा बना रहेगा। चौथा नंबर क्वेश्चन है हमारा, पाटलिपुत्र वैभवम पाठ का वर्णन करें। तो इस पाठ में पाटलिपुत्र अर्थात पटना का वर्णन किया गया है। इसमें पाटलिपुत्र का राजनीतिक, धार्मिक और पर्यटन के आधार पर महत्व बताया गया है। विभिन्न वंशों के शासकों के समय पाटलिपुत्र की स्थिति की चर्चा की गई है। मतलब ये पूरा का पूरा पाठ जो है आपका पटना का वर्णन करता है और प्राचीन, मध्यकालीन, राजनीतिक, आर्थिक, धार्मिक और पर्यटन के जो भी स्थिति है उसे बताने का या उसके महत्व की चर्चा इस पाठ में की गई है। भगवान बुद्ध ने पाटलिपुत्र के बारे में जो भविष्यवाणी की थी उसे भी इस पाठ में वर्णन किया गया है। जैसा कि भगवान बुद्ध ने कहा था कि यह नगर एक बार एक दिन जो है भविष्य में क्या बनेगा, महानगर बनेगा। तो यह भविष्यवाणी जो भगवान बुद्ध ने की थी यह भी इस पाठ में वर्णन किया गया है। अगला है यह, अगला लाइन है हमारा, यह पाठ Bihar की राजधानी पटना के गौरव का बखान करती है। यानी कि कुल मिलाकर अगर शॉर्ट में कहें तो यह जो पूरा का पूरा पाठ है यह हमारी Bihar की राजधानी पटना के गौरव का बखान करती है। तो ये इस आधार से हमारा अब अगला क्वेश्चन बन रहा है पांचवा नंबर क्वेश्चन। यहाँ बाय मिस्टेक जो है ना कुछ कुछ मिस्टेक हो चुका है इसमें, जैसे कि यहाँ प्रश्नर लिखा हुआ है, ये आप सब मैनेज कीजिएगा।
आप लोग जब आप अगर इससे नोट्स बनाते हैं तो नोट्स बनाते समय आप इन चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, पटना में कौमुदी महोत्सव कब मनाया जाता था? तो पट, पाटलिपुत्र में शरद काल में, यहाँ शरद काल होना चाहिए था, शरद शरद काल में कौमुदी महोत्सव मनाया जाता था। यह महोत्सव गुप्त वंश के काल में होता था। उस समय सभी लोग आनंदमग्न होते थे, यानी कि यह एक बहुत अच्छा महोत्सव था, कौमुदी महोत्सव इसको बोलते हैं। यहाँ पे हर्षव भी छूट चुका है, तो इसको आप मैनेज कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, छठा नंबर और आखिरी नंबर जो क्वेश्चन है इस चैप्टर का वो है हमारा, कौन कौन से विदेशी यात्री पटना आए थे? तो आपको यह चीज़ याद रखना है कि पटना जो है वो घूमने के लिए या अपने यात्रा में, यात्रा के दौरान पटना में कौन कौन से यात्री पहुँचे थे। तो एक हो गए मेगस्थनीज, फिर फाहियान, वेनसांग, इत्सिंग आदि विदेशी यात्री पटना के दौरे पर या पटना के यात्रा पर आए थे। तो इस आधार से इस चैप्टर के कुल छः Subjective क्वेश्चन और आपका 19 objective क्वेश्चन को कवर किया गया है। आप सब हमारे साथ बने रहिए, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।